Hello students, I am Gurvinder Kaur, faculty at Abhimanyu IAS. A very warm welcome all of you in this session. और स्टूडेंट आज हम यहाँ पे पंजाब सिविल सर्विसेज के लिए स्टूडेंट एक छोटे से टॉपिक पे डिस्कस करेंगे, that is cut off. ठीक है, कट ऑफ कितनी रहती है, क्या कुछ होता है, because बहुत वैसे तो देखो आ, मैं इतना ध्यान नहीं देती हूँ पर्सनली कट ऑफ के ऊपर, ठीक है, मेरा ज़्यादा फोकस मतलब अपनी स्टडी पे ही होता है, ठीक है, कि हाँ जी अपना बेस्ट करके आओ एंड आफ्टर that जो भी होगा देखी जाएगी। बट हाँ, थोड़ा कट ऑफ से इतना आइडिया लग जाता है। कई बार क्या होता है कि कट ऑफ से थोड़ा सा ये आइडिया लगता है कि हाँ जी आ, आ, कितना पेपर अटेम्प्ट करना है। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसा करते हैं, ठीक है, बहुत सारे स्टूडेंट कट ऑफ को देख के जाते हैं कि हाँ जी ज़्यादा पेपर अटेम्प्ट करके आने हैं या कम अटेम्प्ट करके आना है, ठीक है, नेगेटिव मार्किंग कितनी जा, थोड़ा सा उससे थोड़ा सा आइडिया हो जाता है कि अगर कट ऑफ बहुत ही ज़्यादा जा रही है इसका मतलब पेपर आसान आया, कट ऑफ थोड़ी नीचे जाएगी अगर पेपर थोड़ा मुश्किल आ गया, ठीक है। तो एक, एक तरीके का एनालिसिस है स्टूडेंट, आप रफली उसको थोड़ा सा एनालाइज कर सकते हैं, ठीक है, कट ऑफ के थ्रू थोड़ा डिफरेंस दिख जाएगा कैटेगराइज, ठीक है, कैटेगरीज में जैसे कि जर्नल, ओबीसी, एससी, हाँ जी कितना कट ऑफ का यहाँ पे डिफरेंस रहता है, ठीक है, तो उसके अकॉर्डिंग आप थोड़ा सा मतलब अपने पेपर को उस तरीके से मॉडिफाई कर सकते हैं। वैसे तो देखो जितना आपने अटेम्प्ट करना उतना तो करना ही है, बट हाँ चलो ठीक है कि अगर कट ऑफ थोड़ी ज़्यादा जा रही है तो नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है वो आपके ज़्यादा ही होने चाहिए, है ना, तो ठीक है, वहाँ पे थोड़ा सा सेंस यहाँ पे बनता है, ठीक है, ओके। तो नोटिफिकेशन का आपको पता ही है 2024 में आउट हो जाएगी, ठीक है जी, ओके। नेक्स्ट अब बात करते हैं हम PPSC prelims cut off की बात करते हैं 2020, जो हमारा अभी रिसेंट जो हमारा you know exam हुआ था, उसमें अगर आप जर्नल की कैटेगरी देखो देखोगे कैटेगरी में तो आप देखोगे कि कट ऑफ जो है वो यहाँ पे कितनी है, 280। अच्छा, यहाँ पे जो ध्यान देने वाली बात है वो ये है स्टूडेंट कि जो हमारा पीपीएससी का एग्ज़ाम है स्टूडेंट, उसमें एक तो होता है आपका जर्नल स्टडी का पेपर, जो आपकी पहली शिफ्ट में पेपर होता है, वो रहता है आपका 200 मार्क्स का, ठीक है। अच्छा, फिर होता है सेकंड जो आपका पेपर होता है वो होता है CSAT का, एप्टीट्यूड का पेपर होता है जो सेकंड शिफ्ट में होता है, वो भी 200 का ही रहता है। यहाँ पे जो नोट करने वाली बात है, जो कैचिंग पॉइंट ये है कि जो हमारा पीपीएससी है, मतलब कि पंजाब सिविल सर्विसेज है, वहाँ पे दोनों की कट जो मार्क्स हैं वो ऐड होते हैं, मतलब कि टोटल जो कट ऑफ होगी आपकी वो 200 प्लस 200 400 में से जाएगी।
जैसे बाकी एग्जाम है, यूपीएससी है, एचसीएस है, अभी एचसीएस का जैसे एग्जाम हुआ, वहाँ पे CSAT जो है वो क्वालिफाइंग इन नेचर है। क्वालिफाई वर्ड का मतलब होता है कि एक उन्होंने डिसाइड कर लिया कि 200 में से आपको 66 नंबर लेने हैं, अगर आपके 66 आ जाते हैं तो यू आर क्वालिफाइड, मतलब कि बस आपका CSAT यहीं तक था। जो कट ऑफ जाएगी ओवरऑल आपकी वो 200 में से जाएगी, मतलब कि सिर्फ जीएस का पेपर ही उसमें इन्वॉल्व होगा। बट यहाँ पे ऐसा नहीं है, यहाँ पे आपका टोटल जो कट ऑफ है वो 4 आउट ऑफ 400 जाती है, इसलिए देखो यहाँ पे 280 लिखा हुआ है, ठीक है। तो कट ऑफ जो है स्टूडेंट वो कहाँ पे जा रही है, हमारी दोनों पेपर को मिला के जा रही है। तो यहाँ पे एक पॉइंट ये भी नोट करने वाला है कि आपको सिर्फ जीएस ही बहुत अच्छे से नहीं पढ़नी, कि सिर्फ आप history, polity, geography, economics, science, environment, ठीक है, political theory, international relations, world history, ये सब आप पढ़ो। इसके साथ साथ स्टूडेंट आपका CSAT भी बहुत अच्छा होना चाहिए, क्योंकि अगर आपका CSAT अच्छा नहीं होगा स्टूडेंट तो भी स्टूडेंट आप यहाँ, यहाँ पे स्कोर वेल नहीं कर पाओगे। मार्क्स ऐड हो रहे हैं तो ऑब्वियसली स्टूडेंट CSAT आपका काफ़ी अच्छा होना चाहिए, सो that आपको कट ऑफ क्लियर करने में प्रॉब्लम ना आए, ठीक है। ओके जी, ठीक है जी। तो स्टूडेंट जर्नल की कट ऑफ यहाँ पे गई 280, ओबीसी की कैटेगरी जो है वो यहाँ पे 240, एससी की 260, पंजाब के अंदर एससी पॉपुलेशन ज़्यादा है स्टूडेंट, ईएसएम की कट ऑफ 210 और फिजिकल हैंडीकैप्ड की कट ऑफ यहाँ पे 180। तो ये कट ऑफ रहा स्टूडेंट ओवरऑल किसका, यहाँ पे हमारा 2020 का। सीयर स्टूडेंट कट ऑफ ऐसा नहीं होता है कि जैसे थोड़ा सा पेपर के डिफिकल्ट लेवल का तो खैर थोड़ा फर्क पड़ता ही है, सेकेंड जो मेन इम्पैक्ट पड़ता है वो नंबर ऑफ सीट पे पड़ता है, ठीक है। गवर्नमेंट का कुछ क्राइटेरिया होता है एडमिनिस्ट्रेशन का कि जितनी सीट्स हैं उसकी 3 टाइम, 4 टाइम, 10 टाइम कुछ ऐसे करके उन्होंने क्या करने होते हैं, मेंस के लिए बच्चे सेलेक्ट करने होते हैं, तो उस हिसाब से कट ऑफ डिसाइड करते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो नंबर ऑफ सीट्स जितनी होंगे स्टूडेंट, जैसे लास्ट टाइम जो सीट्स थी वो थी आई थिंक 66 ही थी, है ना, मुझे इतना एग्जैक्ट नहीं है, बस एक आई थिंक सो 66 ही थी, राइट, बहुत ही कम सीटें थी, ठीक है। तो उसको देखते हुए यहाँ पे नंबर ऑफ, यहाँ पे सॉरी कट ऑफ जो है वो डिसाइड की जाती है। जिनका 280 से ऊपर नंबर होगा उनका क्लियर हो जाएगा, जिनका थोड़ा सा भी अगर एक मार्क्स से भी आप पीछे रह गए तो आप प्रीलिम से बाहर हो जाओगे, आप मेंस नहीं लिख पाओगे, ठीक है, ओके।
मतलब आपके ना ओवरऑल मार्क्स जो है ना वो 300 बनने चाहिए मेरे हिसाब से। 400 में से मतलब सिर्फ 100 मार्क्स ही हैं जो आपकी गुंजाइश पैदा करते हैं कि हाँ जी आप 100 मार्क्स का गलत करके आ सकते हैं, छोड़ दो जो भी करना है आपको। <laughs> बाकी तो स्टूडेंट आपको सारा पेपर अटैम्प्ट करना है, CSAT का भी बहुत अच्छे से करना है और जनरल साइंस का तो करना ही करना है, स्टडीज़ का, ठीक है, ओके। फिर हम बात करते हैं स्टूडेंट कट ऑफ 2018, क्योंकि हमारा पेपर अगला जो पेपर हमारा हुआ था वो 2018 में हुआ था, 2020 के पहले, ठीक है जी, ओके। अच्छा, इसकी कैटेगरी की बात करूँ तो जनरल की 292, ओबीसी की 266, एससी की 268, ठीक है। तो ओवरऑल कट ऑफ यहाँ पे उतनी सी रह रही है स्टूडेंट, खास मेरे को यहाँ को डिफरेंस दिख नहीं रहा। मतलब कुल मिला के बात इतनी है बच्चे कि जो आपका 2024 में पेपर हो रहा है, आप मान के चलिए कि 400 में से आपको 300 मार्क्स आपके सिक्योर सिक्योर होने ही चाहिए, ठीक है। एक आधा मार्क्स ऊपर नीचे हो सकता है, ठीक है। अगर 300 मार्क्स बन गए आपके टेस्ट में भी, अगर आपके 400 में से 300 मार्क्स बन रहे हैं तो it means you are in safe side. आप काफ़ी अच्छी प्रोबेबिलिटी है कि आप जो है वो अपना पेपर क्लियर कर रहे हो। हाँ, यहाँ से एक चीज़ और भी यहाँ पे गेस कर सकते हो कट ऑफ से कि आपका जो आप टेस्ट पेपर देते हो, है ना, टेस्ट सीरीज लगाते हो, उसमें आपका स्कोर जो है वो इतना आपका बनना ही चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि 200 का आपका पे-, जैसे, जैसे आपने जीएस का दिया उसमें 200 में से आपके 70 नंबर आ रहे हैं और आप बड़े खुश हो रहे हो यूपीएससी की तरह, क्योंकि यूपीएससी में तो चलो ठीक है 70 क्वेश्चन अगर आपके सही हो रहे हैं, अगर आपके 140 बन रहे हैं तो आप बहुत अच्छा स्कोर कर रहे हो अकॉर्डिंग टू यूपीएससी, क्योंकि यूपीएससी की कट ऑफ तो 200 में से 88 ही जा रही है आजकल, इतना डिफिकल्ट लेवल हो गया उसका, ठीक है। तो यहाँ पे जनरल स्टडी, बट यहाँ पे नहीं है स्टूडेंट, यहाँ पे आपके जीएस में कम से कम मतलब हाईएस्ट अगर मैं मानूँ तो 100 में से आपके 90, 95 क्वेश्चन जो है वो सही होने चाहिए, ठीक है। अगर आपको इस कट ऑफ तक जाना है तो 280 तक जाना है तो, तो आपका ओवरऑल जो है वो जो मिस्टेक करने की जो वो है ना गुंजाइश है वो 10% से 15% ही है पेपर में। मतलब कुल मिला के आपका 85% पेपर जो है ना वो सही होना चाहिए, सीधी बात है मेरे पास। 85% ही आपका जनरल स्टडी का और ठीक है, और जनरल जो आपका CSAT है उसका भी, ठीक है। फिर आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो यहाँ पे, ठीक है, ओके। यहाँ पे देखिए ना आपके 200 मार्क्स का आपका क्या है, जीएस है, 200 का ही आपका क्या है, CSAT है। तो यहाँ पे अब देखो आप 150 मार्क्स अगर आपने यहाँ से लिए, 150 यहाँ से लिए, ठीक है, तब जाके आप 300 के पास पहुंचे। तो 50-50 मार्क्स की गुंजाइश है सिर्फ।
फिफ्टी मतलब कि पच्चीस क्वेश्चन, तो ओवरऑल आपके सेवेंटी फाइव क्वेश्चन सही होने चाहिए, सेवेंटी फाइव टू एट्टी, ठीक है। तो ओवरऑल आपके सेवेंटी टू एट्टी क्वेश्चन जो हैं वो बिल्कुल सही होने चाहिए। सेवेंटी से नीचे तो आप बात ही मत करो मेरे से, ठीक है। सेवेंटी से नीचे मैं बिल्कुल नहीं बोलूँगी यहाँ पे। सेवेंटी सेवेंटी क्वेश्चन जो है सी सेट और जी एस दोनों में आपके सही होने चाहिए out of, out of two hundred, तब जाके स्टूडेंट आप प्रीलिम्स जो है ना वो जी आपका पीपीएससी का आराम से क्वालिफाई कर सकते हो। और अगर इतने मार्क्स आपके नहीं बन रहे ना और आपको लगता है कि नोटिफिकेशन नहीं आई, मैं तो तैयारी कर करके थक गया हूँ, ठीक है, बहुत सारे बच्चे नीचे लिखते हैं ना कमेंट बॉक्स में, अरे नोटिफिकेशन तो आई नहीं है ना, कब से बोल रहे हो नोटिफिकेशन आने की। मैं आपसे क्वेश्चन करती हूँ, तैयारी होगी आपकी? हाँ, कमेंट करने वाले अभी ध्यान, अभी पता चल जाएगा कि हाँ मैम किसको बोल रहे हैं। तैयारी होगी आपको आपकी? हाँ, तो अ-, अगर तैयारी होगी है तो आइए फिर मैं लेती हूँ आपका टेस्ट एक जीएस का और सी सेट का, देखते हैं कितने नंबर आते हैं, ठीक है। और अगर आपको अगर अपना रियल मिरर देखना हो ना तो आज ही जीएस का पेपर उठाना, ठीक है, टू हंड्रेड का अच्छा पेपर होना चाहिए, ठीक है, जिस लेवल का पीवाईक्यू थे उस लेवल के टू हंड्रेड में से आप लीजिए स्टूडेंट, आपके पास मार्क्स आने चाहिए वन फिफ्टी टू वन सिक्सटी, ठीक है। अगर आ रहे हैं ना तब कमेंट कीजिए, ठीक है। और आपके सी सेट में से भी इतने ही मार्क्स आपके आने चाहिए, ठीक है, वन सिक्सटी से वन सेवेंटी तक इतने आ रहे हैं ना तब मेरे से बात करिए कि हाँ जी मैम आप पीपीएससी पे वीडियो बनाना बंद कर दीजिए, ठीक है, नोटिफिकेशन तो आ नहीं रही है, ठीक है। मेरा काम है बच्चों को पढ़ाना, मेरा काम है स्टूडेंट्स की तैयारी करवाना, ठीक है। जो भी बच्चे ने ड्रीम देखा है एज ए फैकल्टी मेरा काम है उस ड्रीम को फुलफिल करने में मैं जितना हो सके मैं उतना कंट्रीब्यूट करूँगी, ठीक है। ओके ओके जी, ओके, ठीक है जी। फिर हम बात करते हैं स्टूडेंट हमारा नेक्स्ट पेपर का, ठीक है। टू थाउजेंड फिफ्टीन में जो पेपर हुआ था ये उसकी कट ऑफ है, टू थाउजेंड फिफ्टीन की कट ऑफ है। खैर फिफ्टीन तक तो इतना खैर मैटर नहीं करता स्टूडेंट, बट हाँ देख लीजिए आप ओवरऑल। यहाँ पे भी स्टूडेंट अगर आप कट ऑफ देखें तो टू सिक्सटी सिक्स से नीचे तो यहाँ पे भी नहीं जा रही, हालांकि टू थाउजेंड फिफ्टीन में तो पेपर भी बहुत आसान था। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए, मतलब टू हंड्रेड से ऊपर ही कट ऑफ जा रही है कुल मिला के, ठीक है। चाहे फिर वो ओबीसी हो एससी हो, ठीक है, आपकी कट ऑफ टू हंड्रेड से ऊपर ही रहेगी, सीधी बात। फिर ना हमारा टू थाउजेंड थर्टीन का ये पेपर है स्टूडेंट, ठीक है, बच्चे ट्वेल्व में कंसीडर करते हैं इसको, ठीक है। मैं यहाँ पे टू थाउजेंड ट्वेल्व तब नोटिफिकेशन आई, फिर पेपर हुआ आपका, ठीक है, टू थाउजेंड ट्वेल्व से थर्टीन तक का। तो कट ऑफ यहाँ पे, हाँ यहाँ पे टू टू हंड्रेड से नीचे रहते, उस टाइम पे स्टूडेंट इतना कंपटीशन नहीं था, पेपर भी बहुत आसान आया, तो टू थाउजेंड थर्टीन का पेपर देख लीजिए आप। फिर भी उस टाइम के अकॉर्डिंग तो ये कट ऑफ भी काफ़ी अच्छी खासी है।
यहाँ पे अगर आप देखो ना, जनरल ओबीसी एससी तीनों में कोई खास फर्क नहीं है। आप उधर भी देखिए, आप उसमें भी देखिए, अगर आप 2020 में भी देखोगे इतना खास फर्क नहीं है कि सौ सौ नंबर का फर्क पड़ रहा है, नहीं इतना नहीं पड़ रहा है, ठीक है, ओके, ठीक है स्टूडेंट, ये भी आपकी कट ऑफ है, ठीक है, ओके। ये 2000, हाँ उस, अच्छा वो 2018 का यहाँ पे शायद कॉपी हो गया, हाँ हाँ सॉरी सॉरी, तो इस स्लाइड को तो आप छोड़ दीजिए, ठीक है, ओके, ठीक है स्टूडेंट्स। तो थोड़ा गेस लगा आपको कि कट ऑफ काफ़ी हाई जाती थी, उसका मतलब आपकी तैयारी भी पीपीएससी की काफ़ी अच्छी खासी होनी ही चाहिए, ठीक है जी, ओके ओके। तो इसी के साथ स्टूडेंट हमारा न्यू बैच स्टार्ट हो चुका है for the punjab civil services। आप ज्वाइन कर सकते हैं हमारा बैच, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thank you, have a nice day.